उत्तर प्रदेश के राजपाल श्रिमती आनुदिवन पतेल जी, केंद्रिय मंत्री परिशत के मेरे वरिश्ट सहयोगी और इसी धर्ति के प्रतिनी धी स्रिमान राजनाथ स्वीं जी, यहां के यश्रश्वी मुख्यमंत्री स्रिमान योगी आधितिनाज जी, उपमुख्यमंत्री केश्व पुरसाद जी, दिनेश शर्मा जी, विजान सभाग अध्यक्ष महदय, सिवान आरायन दिक्षित जी, यूपी सरकार के मंत्री गाण, यूपी के सांसद गाण, आरुपस्तित, देवी और सज्जनों, लखनों के सांसद ने मेरा स्वागत किया, उत्तरप्रदेश के मुख्यमंत्री ने स्वागत किया, तो काश्री का सांसद धन्यवाद कहता है. आज मेरा स्वाग्य है, कि महत्वपोंट दूसरे कारकम में मुझे आने का उसर मिला है, और दोनों कारकम में मुझे अटलवी हरिवाजपाई जी को बंदन करने का, उनके वीजन को सम्मान करने का उसर प्राप्त हुआ है. यहाँ आने से पूरवम है, दिल्ली में अटल जल योजना का सुभारम कर रहा था. छे हजार करोड रुपे की इस योजना के तहट, उत्तर प्रदेश सही देश के साथ राज्यों में भूजल के स्तर को सुधारने के लिए काम किया जाएगा. इसके साथ ही आज हिमाचल को लद्दाग से जोडने वाली रोतांग स्वरांग का नाम अटल तनल के नाम पर किया गया है. ये भी संयोग है कि आज सुशासन दिवद के रूप में जब हम बना रहें तब यूपी का साथन जिस भवन से चलता है वहां अटल जी की प्रतिमा का अनावरण किया गया है. उनकी ये भगवे प्रतिमा लोग भवन में कार करने वाले लोगों को सुशासन की लोग सेवा की निरंतर प्रेड़ा देती रहेगी. साथ के इसके अलावा अटल जी को समर्पित अटल मेडिकल उनिवर्सिटी का सनान्यास किया गया है. जो लखनव बरसों तक अटल जी की कर्म भुवी रहा, अटल जी की समसदिय सीट रही हो और वहाँ आकर सिक्षा से जुड़े, स्वास्थ से जुड़े, समस्थान का सिलान्यास करना, जिसको भी अवसर मिलेगा, वो जीवन में इसे अपना सवभाग्य मानेगा, मेरे लिए भी आज ये सवभाग्य की पल है. जब अटल जी यहां से सांसत थे, तब उन्होंने यहां विकास की अनेक परियोजनाओं पर काम शुरू करवाया था. रिंग रोड का काम हो, पुराने लखनों में ड्रैनिज सिस्टिम हो, यहां के एरपोर्ट का आधुनी करण हो, वालमी की आमबेड कर आवास योजना हो, बायोटेक पार्क हो, लखनों को नई पहचान देने वाले सैक्डों काम अटल जी ने किये थे. अब सांसत के तौर पर सिमान राजनाज जी इस विरासत को समाल रहे हैं, समवार भी रहे हैं. सांस्यों अटल जी कहते थे कि जीवन को टुकडों में नहीं देखा जा सकता है, उसको समगरता में देखना होगा. ये बात सरकार के लिए भी उतनी ही सत्य हैं, और गुड गवर्नस के लिए भी, सूशाषन के लिए भी यही उपयुक्त मानदंड है. सूशाषन भी तभी तक संबव नहीं है, जब तक हम समस्याओं को संपुनता में, समगरता में, न सोचेंगे, न उसे सुलजाने का प्रयास करेंगे. मुझे संतोश हैं कि योगी जी की सरकार भी समगरता की इस सोच को साकार करने का बर्सक प्रयास कर रही है. अटरल मेडिकल युनिवर्सिटी उसी सोच को परिलिक्षित करती है. ये युनिवर्सिटी यूपी में मेडिकल की पढ़ाई और उसको समगरता देगी, संपूनता देगी और पाठ्यक्रम से लेकर के परिश्चा तक इसमें एक सुत्रता होगी, एक रूपता होगी और स्वाभाविक एकात्मभाव होगा. मेडिकल कॉलेज हो, डेंटल कॉलेज हो, परामेडिकल कॉलेज हो, नर्सिंग हो, चिकित्सा से जुड़े हर कोर्स, हर डिग्री को देख कर आप इसी की देखरेक में ये विश्वा विद्यालें इस सारी व्यवस्ताओं को, विदाओं को आगे बढ़ाएगी. सरकारी हो, अर्दसरकारी हो या नीजी मेडिकल समसान हो, सभी की एफिलियेशन इसी युनिवर्सिटी से अब होने वाली है. एक समान सैक्षणिक सत्र कैलेंडर लागू होगा, परिछाएं तय समय पर होगी, पारदर्सित तरीके से होगी, इस युनिवर्सिटी के मन्ने से, यूपी में मेडिकल की पढ़ाय की क्वालिटी में और भी सुधार आने वाला है. सात्यों यूपी सहीद, पूरे देश के हिल सेक्टर के विकास के लिए, हमारा विजन और डायरेक्शन दोनों पहले ही दिन से स्पष्ट रहा है. स्वास्त के साथ-साथ इससे जुड़ी सुधाव में सुधार पर भी हमने ध्यान के इंद्रित किया है. हेल्थ सेक्टर के लिए सरकार का रोड मैफ है, पहला प्रिवेंटिव हेल्थ केर, उस पर बल दिया जाए. दूसरा एफ़र्डेबल हेल्थ केर, इसका जितना ज्यादा विस्तार हो प्रहास किया जाए. तीसरा, सप्लाई साइड इंटर्वेंशन यानि इस सेक्टर की हर डिमांड को देखते हुए सप्लाई को सुनिस्षित करना. और चौथा, मिशन मोड इंटर्वेंशन यानि स्वास्त से जुड़ी योजनाओं को मिशन मोड पर चला रहा. आप सरकार की तमाम योजनाओं को देखेंगे, तो वो इसी रहां से गुजरती है, इसी मैप पर आगे बढ़ती है. साथियों, बिमारी पर होने वाले खर्च को बचाने का सबसे आसान तरीका है कि बिमार होने से ही बचा जाए. यही प्रिवेंटिव हेल्थ केर है, और इसके लिए जितना ज़्यादा प्रमान में हम लोगों को जागुरुत करेंगे, जागुरुता होगी, जितना ज़्यादा सामाने मानवे इसे लेकर गंबीर होंगे, उतना ही उनमें इम्मिनिटी बढ़ेगी, सरीर स्वस्त होगा। स्वच्छ भारत एक प्रकार्च अगर प्रिवेंटिव हेल्थ केर का बड़ा अभियान है, तो योग भी प्रिवेंटिव हेल्थ केर के लिए जीरो कॉस हेल्थ केर है। उजवला योजना से धूए से माताओं को मुक्ति दिलाना, ये भी प्रिवेंटिव हेल्थ केर का काम है, तो दूसरी तरफ देश के हर नागरिक को फीट इंडिया मुव्मेंट का हिस्सा बना करके, उसको भी फीट रहने के लिए प्रेरित करना, इसके साथ साथ आविर्व को बढ़ावा देना, क्योंकि आजकल होलिस्टिक हिल्थ केर की मांग बढ़ती चली जा रही है, हर कोई साइड इफेक्ट से बचना चाहता है, और उसमें आयूश, आयूवेट ये बहुत बड़ी भूमी का अदा कर सकते हैं, तो ऐसे हर पहल बिमारियों की रोगठाम में अपना अहम योगदान दे रही हैं, प्रिवेंटिव हेल्थ केर के लिए हम जितना बल दे हैं, उतना हेल्थ सेक्टर के लिए हमारी चिंताय कम होती जाती है, एक तरफ जहां इसे कम्मुनिकेबल डिसीज की रोगठाम में बदद मिल रही हैं, वहीं दीसरी तरफ जीवन श प्रिवेंटिव हेल्थ केर की ही एक कड़ी है, देश के ग्रामिन इलाकों में सवालाग से ज़्यादा वैलनेस सेंटर का निर्माद। ये सेंटर बिमारी के शुरुवाती लक्षणों उसको पगड़ कर शुरुवात में ही उनके इलाज में मददगार साबीत होंगे। इसी तरह सरकार का विशेश जोड इम्मुनाइजेशन प्रोग्राम के विस्तार पर भी रहा है। हमने नई वैक्सिन जोडने के साथ ही दूर दराज वाले इलाकों में भी टीका करण अभियान पहुचाने में सफलता पाई है। इन दिनों हम लोग और मैंने कानपूर में इसको लौंच किया था पशूओं के आरोग्य को ले करके। फूट अंड माउट दिसीज वाला ये भी पशू का आरोग्य भी human element के लिए भी preventive healthcare के लिए काम आता है। अगर पशू बिमार नहीं हैं तो बिमारी फ्यलाने का वो कारण भी नहीं बनता है। यानि एक प्रकारत है holistic approach हमें आवश्रक्ता के अदूसार बल देते हुए आगे बढ़ाना होता है। साथ हेल्थ केरके दूसरे आयम यानि एफ़र्डिबिलिटी को बढ़ाने बढ़ाना देने के लिए इसके लिए भी सरकारत्वारा कई एतिहासिक कदम उठाए गए है। आयुश्मान भारत के कारण देश के करीब सत्तर लाग गरीब मरीजों का मुप्त इलाज हो चुका है। यह आयुश्मान भारत योजना दुनिया की सबसे बड़ी योजना है। अमेरिका, कैनेडा और मेक्सिको उसकी टोटल जो जनसंग्या है उससे ज़्यादा भारत में आयुश्मान के लाबारतियों की सुची है। और इतने कम समय में 70 लाख लोगों ने इसका लाब लिया है। और यह वो लोग हैं जिसमें ज्यादा तर यह मान करके बैठे थे कि अब मृत्यू का ही इंतजार अच्छा होगा। जितने जल्दी मौत आजाए उतना अच्छा होगा। जितने दिन तक कस्ट जेल सकते हैं, बिमारी जेल सकते हैं, जेलते रहेंगे। लेकिन बच्चों को करज में डुबो करके हेल्ट के लिए कुछ करना नहीं है, ऑपरेशन करवाना नहीं है, हाट की ट्रिट्मेंट नहीं करवानी है, कैंसर की ट्रिट्मेंट नहीं करवानी है, सब कुछ आशा छोड़ कूए थे, लेका आईश्मान भारत योजन आने के ब मिल गया और एक रुपिये के खर्च के बिना सत्तर लाख लोगों का उपचा हो गया और मुझे खुशी है कि उत्तर प्रदेश ने इस योजना को आगे बढ़ाने में बहुत सक्रियता दिखाई अकेले उत्तर प्रदेश में करीब 11 लाख ऐसे परिवारों लोगों ने इसका इसी तरह जन अवशदी योजना कि इससे सस्ती दवाईयां मिल रही है यानि जो दवाई बाजार में जाकर के आप लेने जाते हैं सो रुप्या लगता है जन अवशदी के अंदरे वो 30-40 रुपे में मिल जाते हैं जिनको पर्मनेंट दवाईयां लेनी पड़ती हैं उन ल बारा सो पंदरा सो रुपिये तक का बिल की बचत हो रही है यानि यह पूरे देश में जन अवशदी केंद्रे बहुत पपलर हो रहे हैं और लोग जन अवशदी केंद्रे की दवाईयों को पसंद कर रहे हैं वहीं स्टैंड्स हो नीकेप्स की किमत वह भी काफी कमील आई जैसे जैसे गरीब से गरीब को स्वास्ता से बाउपलब्द हो रही है वैसे वैसे हेल्ट केर की डिमांड भी बढ़ रही है तो नए नए अस्पतालों नए नए क्लिनीक नए नर्सिंग हों बनने का रास्ता खुला है पिछले पांच वर्षों में रिकॉर्ड सेंख्या में मेडिकल सीटे बढ़ाई गई है इसी साल पूरे देश में 75 नए मेडिकल कॉलेजों को मंजूरी देने का फैसला किया है एक प्रकार से ये हर तीन लोग सभा सीटों के बीच एक मेडिकल कॉलेज बनाने के हमारे वीजन को आगे बढ़ाने वाला एक सफल प्रयास है और इसका बहुत बढ़ा लाब भी उत्तरप्रदेश को मिल रहा है बीटे दो-तिन वर्षों में ही यूपी में दो दर्दन से जादा मेडिकल कॉलेज स्विक्रूत किये जा चुके हैं जिसमें से अनेक या तो सुरू हो चुके हैं या फिर निर्माण की प्रक्रिया में है साथियों सरकार द्वारा महिलाओं और बच्चों के स्वात को बहतर बनाने के लिए मिशन मोड में राश्ट्रिय पोशन अभ्यान समेत अनेक नेक आरकम चलाए जा रहे हैं टीबी को भारत से वर्थ दो हजार पचीस तक पूरी तरह समाप्त करने के लिए भी राश्ट्री अभ्यान चल रहा है देश के लोगों के स्वात को सुधारने में बिमारी पर होने वाले उनके खर्च को कम करने में यह चार आयाम बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं सात्यों जन्स्वास्त के शेत्र में हो रहे इस अभुत्पर्व काम का लाप यूपी में भी देखने को मिल रहा है किस्वर्स एंसेफेलाइटिस इसके मामले में योगी जी और उनकी टीम ने और यूपी की जन्ता ने बहुत ही सराहनिय काम किया है और इसके लिए आप सब अभिनंदन के अधिकारी हैं अंतराश्ट्य संग्रणों ने बेही दुनिया की मान्य इंस्टिटूशन ने भी उत्तर प्रदेश की इस सफलता को सराह है उसकी प्रसमसा किये स्वच्छता और स्वास्त सुविधाओं को गाउं गाउं तक छुलब कराने का जो अभियान यहां की सरकार ने चलाया है वो यूपी के लोगों के जीवन को आसान बनाने की दिशा में बड़ा कदम है अब हमारा यह भी प्रयास होना चाहिए कि राष्ट्रिय पोशन मिशन और मिशन इंद्र धनुष के काम को हम और तेज करें ताकि आने वाले समय में यूपी का हर बच्चा सुरक्षित रहे हर नागरेट स्वस्त रहे साथियों आज सुसासन दिवस पर ऐसे समय में जब हम नए वर्ष और नए दसक में प्रवेश करने जा रहे हैं तब हमें अटल जी की एक और बात अवश्य याद रखनी चाहिए अटल जी कहते थे कि हर पीडी के भारत के प्रती में योगदान का मुल्यांकन दो बातों के आधार पर होगा और ये दोनों मान दन हर नागरिक के लिए हैं हम कोई भी काम करें दोनों मान दन को हमारे सामने रकर करें अटल जी ने हमें जो रास्ता दिखाया है उन दो में पहला है हमें जो विरासत में मिली कितनी समस्याओं को हमने सुल जाया है यह पहला मांदर विरासत में समस्याओं आई हैं आती है लेकिन हमने जो विरासत में मिली वो कितनी समस्याओं को सुल जाया है और दूसरा, राष्ट के भावी विकास के लिए हमने अपने खुद के प्रयासों से इनिशेटिव से कितनी मजबूत नीव रखी है। साथ में इन दोनों सवालों के आलोक में आज हम कह सकते हैं कि 2020 के साल में भारत अभूत पुर्व उपलब्दियों के साथ प्रवेश कर रहा है। हमें विरासत में जो भी सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक समस्याएं और चनोतियां मिली उनके समाधान की निरंतर हम कोशिश कर रहे हैं। आर्टिकल 370 कितनी पुरानी विमारी थी, कितनी कठीन लगती थी, हमें विरासत में मिली थी, लेकिन हमारा दाईत्व था, कि हम ऐसी कठीन से कठीन चनोतियों को सुल जाने के लिए बर्चक प्रयास कियें। और हुआ। आराम से हुआ। सब की धानाएं चूर चूर हो गई। राम जन्म भुमी का इतना पुराना मामला। शांति पुर्ण समाधान। भारत आजाद हुआ विवाजन हुआ तब से लेकर के। लाखों गरीब उसमें भी जादा दलीत है। बंचीत है, शोशीत है। पहने कपड़े पहन करके, अपना धर्म बचाने के लिए, अपने बेटियों की हिज़त बचाने के लिए, जो लोग पाकितान, बंगला देश, अफगानिस्तान से भारत की शरन लेने के लिए मजबूर हो गए, ऐसे सरनार्थियों को नागरित्ता की घरिमा देने का रास्ता, ऐसी अनेक समस्याओं का हल इस देश के 130 करोड भारतियों ने निकाला है, इस आत्मविश्वात से भरावा हिंदुस्तान 2020 में प्रवेश कर रहा है, एक नए दसक में कदम रख रहा है, और अभी भी जो बाकी है, उनके समाधान के लिए भी, पूरे सामर्थ के साथ हर भारतवासी प्रयास कर रहा है, चाहे हर गरीब को घर देना हो, चाहे हर गर जल पहुँचाना हो, कितनी बड़ी चुनोतिया होगी, हम चुनोतियों को चुनोति देने के स्वभाव को लेकर के निकले, साथ्यों 2014 से लेकर 2019 तक के कालखण में, हमने चुनोतियों को चुनोति देने का एग भी मौका छोड़ा नहीं है, 2014 से पहले देश की आदे से अधिक आवादी के पास सौचाले नहीं था, अब सौचाले पहुंच चुका है, करोडों गरीब परिवार हमारी माताय बहने, रसोई गर में धूए में जिन्दी की गुजारती थी, अब हर घर तक गैस पहुंच रही है, हजारों गाव, हजारों परिवार अंधरे में जिन्दी की गुजार लेकले बजबूर थे, अब उनके घर में बिजली पहुंच रही है, आदे से ज्यादा आबादी, बैंक से दूर थी, उसके लिए बैंकों के दरवाजे खोले हैं, करोडों गरीब परिवार के पास अपना घर नहीं था, करीब दो करोड गरीब परिवारों के घर बन चुके हैं, 2022 तक हर गरीब जो बेगर है, उसको अपना पक्का घर देने के लिए काम तेजी से चल रहा है, गाउं गाउं तक सड़क पहुंचाने का काम, रेलवे कनेक्टिविटी पहुंचाने का काम तेजी से चल रहा है, और साल 2024 तक हर गर जल पहुंचाने के संकल्प को सिद्ध करने के लिए भी हम पूरी तत्वत्ता के साथ जूट चुके हैं, यही समाधान न्यू इंडिया की प्रगति के लिए ठोस नीव तयार कर रहे हैं, इसी ठोस नीव पर हम फाइव ट्रिलियन डॉलर एकानामी, फाइव ट्रिलियन डॉलर की अर्थेववस्ता के संकल्प को सिद्ध करने के लिए 80 चुटी का जोड लगाते हुए देश को साथ लेकर के आगे बढ़ रहे हैं, तक कि करोड़ों भारत वाजचों का जीवन सतर उपर उठें, गरीब से गरीब को भी गरीमा और सम्मान का जीवन मिलें, सात्यों यही तो सुशासन है, यही तो सुराज है, जिसकी कल्पना अटल भीहरी वाजचपाई जी और महामना मानुविया जी सहीत तमाम राष्ट निर्माताओं ने की सी, हमारी सरकार के लिए सुशासन का आर्फ है, सुनवाई सबकी हो, सुविदा हर नागरित तक पहुँचे, सुवसर हर भारतिय को मिले, सुरक्षा हर देश्वासी अनुभव करे, और सुलपता सरकार के हर तंत्रकी को सुनिश्चित करनी है, हमारे लिए सुशासन का एक ही मंत्र है, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वाद, इसी भाव और स्वभाव के साथ, हम सब जुटे हुए हैं, साथ यो, हमारा ये निरंतर प्रयास रहा है, कि सरकार से सत्ता सुख को निकाल कर सेवा के संस्कार घड़े जाएं, ये तभी संभव है, जब सामान्य मानवी के जीवन में, सरकार का दखल जितना कम हो, कम करने का प्रयास करना चीए, हमारा प्रयास है, कि सरकार अटकाने के बजाए, उल्जाने के बजाए, सुल्जाने का माध्यम बने, आप अगर इस सरकार का मुल्यांकन करेंगे, तो यही कोशिश हर कदम पर आप महसूस करेंगे, अब देश, दस्तावेजों के, एटेस्टेशन के, सत्यापन के दौर से बहार निकल रखाए, आपने खुच से प्रमानित कर दिया, खुच जिम्मेदरी ले ली, यही सरकार के लिए काफी है, आज अधिक तर सरकारी सेवाओं को ओनलाइन कर दिया गया है, डिजिटिल करन कर दिया गया है, जन्म प्रमान पत्र से लेकर पेंशन के लिए, जरूरी जीवन प्रमान पत्र तक जादा तर सेवाएं ओनलाइन है, पहले जहां कागजों, दस्तावेजों और सरकारी दफ्तर रहें, फेर में ही एक सामान ये व्यक्ति फशा रहता था, अब जीवन बहुत आसान हो रहा है, साथियों, हम सुसासन के उस दौर की तरफ बढ़ रहें, जहां जन्ता को आवेदन की जरूरत नहों बल्कि सरकार उनके घर जाकर निवेदन करें, कि कहीं कुछ समस्या तो नहीं है, आप देखेंगे कि जन्हित की जितनी भी योजनाएं आज चल रही हैं, उनमें लाभार्थियों के चैन से लेकर, उन तक लाभ पहुँचाने के लिए तकनीक का, डेटा साइंस का भरपुरू उप्योग हो रहा है, बेनिफिट डाइरेक्ट हो और डिलिवरी क्वीक हो, टारगेटेड हो, यह हमने सरकार की कार संस्क्रति में लाने का प्रयास किया है, इसी से पारदर्शिता भी आ रही है, जन्ता की सेवा भी तेजी से हो रही है, और देश के इमानदर करदाताओं का पैसा भी बच रहा है साथियों, आज अटल सिद्धी की इस धर्ती से मैं, यूपी के युवा साथियों को, यहां के हर नागरिक को एक और आगरह करने आया हूँ, आजादी के बाद हमने बराबर देखा है, आजादी के बाद के वर्षों में हमने सबसे ज़्यादा जोर अधिकारों पर दिया है लेकिन अब जब हम आजादी के 75 साल के और बढ़ रहे हैं, आजादी के दिवानों के सपनों को, आज अगर हम तोलते हैं, तो समय की मांग है कि अब तक भले हमने अधिकारों पर बल दिया हो, लेकिन अब वक्त की मांग है कि हमें अपने कर्तव्यों, अपने दाईतियों प पर भी उतना ही बल देना है ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि उपी में जिस तरह कुछ लोगों ने विरोध प्रदेशन के नाम पर हिंसा की सरकारी संपति को नुपसार पहुचाया वो अपने घर में बैठ करके एक बार खुद को सवाल पूछे क्या उनका इरास्ता सही था उनकी प्रभुत्ती योग्य थी जो कुछ जलाया गया बर्बाद किया गया क्या वो उनके बच्चों को काम आने वाला नहीं था इस प्रदर्शन में हिंसा में जिन लोगों की मृत्यू हुई जो सामाइने नागरिक जख़भी हुए जो पुलीस वाले जख़भी हुए उनके और उनके परिवार के लोगों के प्रती पलबरम सोचें क्या बित्ती होगी और इसलिए मैं आगर करूगा कि जूटी अप्रव में आकर हिंसा करने वालों को सरकारी संपति तोड़ने वालों को मैं बहुत आगर से कहना चाहूंगा कि बहतर सड़क बहतर ट्रांस्पोर्ट सिस्ट्रिम उत्तम सिवर लाइन नागरिकों का हक है तो इसको सुरक्षित रखना साफ रसुत्रा रखना भी तो नागरिकों का दाईत्व है हक और दाईत्व को हमें साथ साथ और हमेशा याद रखना है उत्तम सिख्षा सुलब सिख्षा हमारा हक है लेकिन सिक्षा के संस्तानों की सुरक्षा, सिक्षकों का सम्मान ये हमारा दाईत्व भी है चिकित्सा सुभीता हमारा हक है लेकिन डॉक्टरों का सयोग और सम्मान करना हमारा दाईत्व भी है सुरक्षित माहोल मिलना हमारा हक है लेकिन सुरक्षा के लिए जिम्मेदार पुलिस तंत्र के काम को सम्मान देना यह हर नागरी का दाईत्व है हक की एक मर्यादा है, दार्या है, उसका एक दायरा है, सीमा है लेकिन दाइत्व की कर्तव्य की भावना बहुत ही ब्यापक है साथ यो ये भावना नागरिकों के साथ साथ सरकार के लिए सरकार के हर तंत्र के लिए भी उतनी ही जरूरी है सरकार का दाइत्व है ये है कि वो पांच साल के लिए नहीं बल्कि पांच पीडियों को ध्यान में रखते हुए अपना काम करने की आदत बनाएं मुझे संतोज है कि यूपी सरकार अपने इस दाइत्व को निभाने का भरपूर प्रयास कर रही है हम अपना दाइत्व निभाएं अपने लक्षों को प्राप्त करें यही सुशासन अटल जी को स्बरण करते हुए हम लोगों का संकल्प होना चाहिए यही जनता की अपेक्षा है यही अटल विहारी वाजपाई कि हम सब को सिख्षा है एक बार फिर उत्तरप्रदेश के लोगों को अटल मेडिकल उनिवर्सिटी के लिए बहुत बहुत बधाई के साथ आप सबको भी अनेक अनेक शुपकामनाओं के साथ कुछ दिनों के बाद नया वर्ष प्रारंभ होगा इस नये वर्ष के भी जब बहुत दूर नहीं है सब्ता बच्मर है आप सभी को उत्तरप्रदेश के लोगों को वर्ष 2020 की बहुत बहुत सुपकामनाओं देता हूँ बहुत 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 लुकामनाओं